युनिफर्म सिविल कोट की जब बात पदान मंत्री कर रहे हैं वो युनिफर्म सिविल कोट की नहीं बात कर रहे हैं वो हिंदू सिविल कोट की बात कर रहे हैं पूरे जो इसलामिक रेफरेंसेस हैं प्रैक्टिस के उसको इलीगल ट्रीट करेंगे और पूरे हिंदू प्रैक रखते क्या थर्ड ली फॉर्ड ली सेक्शन ट्वेंटीवने स्पेशल मेरेज आग जो है इट प्रोटेक्स मेरेज़ेस अने इनरेटेंस बिट्वे हिंदूस बट थे सेम इस एक्टेंड़ तो मुसलिम्स वाई हाँ आप यहाँ पर हिंदू भाईयों को कल्चर बोलेंगे यहाँ पर इसलामिक प्रैक्टिस की उन्यूफर्मिटी ना पर निकालना चाहेंगे आप बीजेपी और पधान मंत्री यह बात कोई भूल गए सेक्शन टू जो है हिंदू मेरेज एक्ट में आदिवासी के एक्जम्शन देता कर सकते क्या पधान मंत्री उसको मोडी साब करेंगे अभी आदिवासी सरना कोड क्यों पूछ रहे भाई आर्टिकल 371 है भारत के सम्मेदान में प्राइमिनिस्टर करेंगे नागालेंड में जो हम निकाल सकते एक मनीपूर को नहीं जा सकते प्राइमिनिस्टर मोडी जहां पे 344 को जला दिये गए और आप 371 निकालेंगे क्या बता कर रहे हैं और फिर आप गुजरात में डिस्टर बेरियाज एक में मुसल्मान अपना घर नहीं बेच सकता हिंदू अपना घर मुसल्मान को नहीं बेच सकता आप गुजरात में मुख्यम मंत्री थे अभी भी आपकी सरकार है युनिफर्म सिविल कोर्ट की पदान मंत्री ब पंजाब में बोलो चलो पंजाब में बोलिए पदान मंत्री आप जाकर बोलिए पंजाब में सिकों से बोलिए कि उनिफॉर्म सिविल कोर्ट लेक आएंगे पंजाब के लोगों को बोलिए देखे क्या रियाक्शन होता और पदान मंत्री उनिफॉर्म सिविल कोर्ट के नाप भारत के मुसल्मानों को उनको हुमिलेट करो आप युनिफॉर्मिटी इक्वालिटी को मानते नहीं जब मानते आप वहां पर हिंदू एक्सेप्शन दे दे देंगे आप और पूरे मुसल्मानों के रिलिजिस प्रैक्टिस का उटला करना चाहते और एक बात प्रदान मंत्री ये बात समझ नहीं पा रहे हैं कि अभी आल इंडिया मुसलिम परसनल लाव बोर्ड ने भी इस बात का जिकर किया है सुप्रीम कोर्ट में ये कहा कि एसेंशल रिलिजिस प्रैक्टिस जो है एसेंशल रिजिस प्रैक्टिस में अगर यू सी सी ले के आएंगे आप तो उसमे उसमें होगा क्या बतातों आपको उसमें होगा क्या कि खुरान की कई आयते हैं जिसको आप और रूल करेंगे जो एसेंशल रिजिस प्रैक्टिस है एक नहीं खुरान की कई आयत हैं कैसा करेंगे उसको आप बताई आप तो ये चीज़े हैं तो यू सी सी को इस्तेमाल कर र है कि भारत की दौलत सब में बाटी जाए भारत की जो दौलत है पचास तीसों दौलत तो सिर्फ आट-दस लोगों के पास है पदान मंत्री उसके क्यों नहीं बात कर रहे हैं वह तो चाय बेच कर आए ना उपर वो कैसे प्रिसाइट कर रहे हैं इन चीजों को पूरी दौलत भारत की पचास तौलत दौलत 10 परिवार के पास है तो किसके पदान मंत्री है वो भारत के सम्भीधान में यह लिखा गया Đ PDF में ही के शराब को बंद किया जाये पदान मंत्री बंद क्यों ने कर रहा है धर शराब पीकर मरद लोग महिलाओं को मारते नहीं, पीटते नहीं, जलाते नहीं, शराब पीकर लोग तक्कर मारकर जाने ले ले लेते हैं। शराब पर पाबंदी लगाएे। और UCC की आप बात करतें, कौन सा С्कूल अव थाट होगा? मिताक्षरा होगा, देया भागा होगा? बोलो प्रदानमंत्री आप बताईए कौन सा भागा? मिताक्षरा स्कूल अव थाट होगा? कैसा होगा? बताईए 혹시 है भारत के पूलरिजम और ठागा? भारत के प parदानमंत्र करने क्या कहा था कि यू सी सी को मैंडिटरी नहींगी दे के बाबा साब हम बेड कर वो बले कि वालिंटरी होना चाहिए और झा बले कि नॉन रिलिजियस सेकुलर ला है ना चाहिए जिसको आक्सेसिबल सबको नॉन रिलियस उकिलर ला है यहां के आपके पास corporate marriage act है succession Indian succession act already है और खुद आपका बना हुआ law commission 2018 में यह कही दिया कि UCC is neither necessary nor desirable कौन थे उसके chairman सुप्रीम कोड के justice बियस बूशन साब थे चैनल को like share and subscribe करे और bell icon दवाना ना भूले